ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मंच आगरा में। हमारा ये मंच लगातार चलेगा आज पूरे दिन, और पूरे दिन हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आगरा विकास के लिहाज से विकास की कसौटी पर कितना खरा उतर रहा है। अब अगले सेशन की हम शुरुआत कर रहे हैं और अगले सेशन में मैं आगरा से जिला पंचायत अध्यक्ष मंजू भदौरिया जी को आमंत्रित करूंगा मंच पर। मंजू जी, आप मंच पर आएं, जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें मंजू जी का। और साथ ही मेरे सहयोगी निकिता सरीन इस सेशन को आगे बढ़ाएंगी। निकिता, आप मंच पर आएं और मंजू भदौरिया जी का बुके देकर सम्मान करें। निकिता। तो देखिए, अगर आगरा के विकास को समझना है तो आगरा के जनप्रतिनिधियों से बात करना उतना ही जरूरी है। आगरा में जनता की समस्याएं क्या हैं, जिला पंचायत अध्यक्ष में मंजू जी किस तरह से काम कर रही हैं, आज वो इस सेशन में हमें बताएंगी। तो जोरदार तालियां मंजू जी के लिए, क्योंकि आज हमारे सवालों का जवाब मंजू जी देंगी और उन सवालों के जवाब के जरिए जनता के सवालों का जवाब भी मिलेगा, आगरा के विकास का जवाब मिलेगा। Nikita, over to you.
बहुत शुक्रिया प्रयाग पराग। इस वक्त हमारे साथ मंजू भदौरिया जी मौजूद हैं। मंजू जी, आपका इंडिया न्यूज़ के मंच पर बहुत बहुत स्वागत और इस्तकबाल। जिला पंचायत अध्यक्ष हैं मंजू जी और पहली बार बनी हैं। 2021 से इन्होंने जो कार्यभार है उसे संभाला है। तो मेरा सबसे पहला सवाल मंजू जी से यही है कि आपके हिसाब से इस टाइम पीरियड में आपने कौन से ऐसे कार्य किए हैं जिससे आप पर्सनल सेटिस्फाइड महसूस कर रही हैं, और साथ ही साथ फ्यूचर प्लानिंग की अगर मैं बात करूं तो क्या कुछ होंगी?
एक्चुअली uh, मेरा मानना ये है, मैं फर्स्ट टाइम तो इस फील्ड में आई हूँ, बट मेरा एक्सपीरियंस पहले ही इस फील्ड में है। एक्चुअली मैंने इससे पहले भी एमबीए किया, एमबीए से बाद मैंने पीएचडी किया इन मैनेजमेंट। मैनेजमेंट के बाद भी मैंने जो एमबीएस के स्टूडेंट्स हैं उनको ट्रेनिंग दी, उनको टीच किया है। आफ्टर that एक पॉलिटिकल फैमिली में आई, समाज सेवा करने वाले लोग मिले मुझे। इससे मुझे समाज के लोगों की सेवा करना और उनकी मदद करना मेरा एक पैशन था और मुझे इसी टाइप की फैमिली भी मिली, तो मुझे लगा मेरा ड्रीम पूरा हो गया है। उसके बाद एज ए जिला पंचायत अध्यक्ष का जब चुनाव हुआ तो मुझे आशीर्वाद मिला, एज ए मैं जिला पंचायत अध्यक्ष बनी, तो मुझे लगा कि जो जनता के ग्रामीण क्षेत्र में जो काम हम लोग करते हैं वो इस पद पर बैठ के और भी अच्छे से वो कार्यों को किया जाता है। तो जिला पंचायत अध्यक्ष बनने के बाद जो नॉर्मल कार्य होते हैं ग्रामीण क्षेत्र में, और मैं आपको ये भी बता दूं, जिस तरह से लोकसभा, विधानसभा होती है स्टेट के लिए, इसी तरह से जिला पंचायत भी एक ज़िले के विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कदम, इसका महत्वपूर्ण रोल होता है। ग्रामीण क्षेत्र में जिस तरह से हमारे अंडर में छः विधानसभाएं आती हैं, उन छः विधानसभा में सबसे पहले विकास का जो मॉडल है उसकी तरफ हम आपका ध्यान आकर्षित करते हैं। इसको मैंने समझा और विकास के क्षेत्र में सबसे पहले मैंने आइडेंटिफाई किया कि हमारे जो गांव हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा समस्या किस गांव में है। सीसी को लेके आवागमन की समस्या वहाँ पे रहती थी, वहाँ पर कहीं ना कहीं जल की समस्या रहती थी, स्वच्छ जल की समस्या रहती थी। इसके अलावा जल स्तर बहुत नीचे जा चुका था, वो भी एक समस्या थी। अपार्ट फ्रॉम दिस दूसरी शिक्षा को लेकर भी समस्याएं दिखती थी। इस टाइप की जो समस्याएं दिखी, इनको ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने जहाँ पर ज़्यादा आवागमन की समस्या रहती थी वहाँ पर हमने ग्राम पंचायत के जो प्रधान होते हैं जी होते हैं उनके माध्यम से वहाँ पर कार्य कराया। तो उसके बाद भी कुछ समस्याएं वहाँ पे रह जाती थी, उन समस्याओं को हमने क्षेत्र पंचायत से कह के उनका समाधान कराया। उसके बाद कुछ बड़ी समस्याएं ऐसी रह जाती हैं जो ग्राम पंचायत स्तर से नहीं हो पाती हैं, क्षेत्र पंचायत स्तर से नहीं हो पाती हैं, उन समस्याओं को हमने टेक ओवर किया और हम लोग कराते हैं। तो लगभग हम लोगों ने हज़ारों के मात्रा में सीसी कार्य आरसीसी कराए हैं। हम लोगों ने लगभग पाँच छः सौ water tank with submersible लगाए हैं। इसके अलावा हम लोगों ने जल स्तर, जो हमारे प्रधानमंत्री जी की एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना थी कि जल स्तर को कैसे बढ़ाया जाए, इसको ध्यान में रखते हुए जिला पंचायत की तरफ से हम लोगों ने बहुत बड़े-बड़े अमृत सरोवर बनाए हैं, जहाँ पर मेरा आगे भी ये रहेगा कि जो हमारी स्वयं सहायता समूह की बहनें होती हैं उनको हैंडओवर किया जाए, दिया जाए, जिससे वो मत्स्य पालन वगैरह कर सकें, प्लस इसका यूज कर सकें, जिससे उनको भी एक हाथ मजबूत होंगे, आर्थिक रूप से मजबूत होंगे। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण मैं आपको बताना चाहूँगी कि ग्रामीण क्षेत्र में जो हमारे बच्चे हैं, हमारे युवा हैं, उनको एक, उनके अंदर बहुत प्रतिभा छुपी होती है कहीं ना कहीं, बट उन्हें खेलने के लिए एक प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा था। तो हम लोगों ने इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हर विधानसभा में मिनी स्टेडियम बनाने का कार्य हम लोग कर रहे हैं। अभी बड़ोरा खुर्द एक है हमारा ग्राम पंचायत, वहाँ पर मिनी स्टेडियम कंप्लीट हो गया है। सेकंड जगनेर में मिनी स्टेडियम का कार्य शुरू होने वाला है। एतमादपुर और हमारी दो विधानसभाएं और हैं, उनमें भी मिनी स्टेडियम का कार्य जल्दी ही हम लोग शुरू करा रहे हैं। इसके ज़्यादा एक महत्वपूर्ण कार्य हम लोगों ने जो किया है, मैं मानती हूँ कि हमारे ग्राम पंचायत लेवल में जहाँ पर कूड़े के ढेर लगे रहते थे, वहाँ का वातावरण ख़राब हो रहा था, पर्यावरण ख़राब हो रहा था, तो हमने वहाँ पे वो उसको साफ़ करा के वहाँ हमने चिल्ड्रन पार्क वगैरह हम लोग डेवलप कर रहे हैं, जिससे वहाँ के बच्चे वहाँ पे खेलेंगे, इंजॉय करेंगे और प्लस गांव का भी एक सुंदरता बढ़ेगी। इस तरह से हम लोग कार्य कर रहे हैं और ये मुझे लगता है महत्वपूर्ण कार्य है जो पहले नहीं हुए हैं वो हम लोग कर रहे हैं।
आ, बिल्कुल, जिस तरीके से मिनी स्टेडियम की आपने बात की तो कहीं ना कहीं इससे बच्चों का भी रुझान कहीं ना कहीं फिजिकल एक्टिविटीज़ पे जाएगा, जो आज के बच्चे फिजिकल एक्टिविटीज़ गेम से वंचित हैं और कहीं ना कहीं उनका जो लेवल है वो मोबाइल तक ही सीमित रह गया है, तो ये एक अच्छा कार्य ज़रूर है।
राइट राइट।
आ, मंजू जी, आ, अगर मैं बटेश्वर धाम की बात करूँ तो आ, ऐसा लगता है कि क्योंकि अटल जी का भी वहाँ पर बचपन बीता और साथ ही साथ अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भी विशेष ध्यान उस पर है, तो इसको कैसे विकसित किया जा रहा है, इस पर कैसे फोकस किया जा रहा है आगे बढ़ाने के लिए?
एक्चुअली इसके बारे में मैं बताना चाहूँगी, ये उत्तर भारत का सबसे प्रसिद्ध एक पशु मेला भी बटेश्वर धाम में ही लगता है। और बटेश्वर धाम हमारे प्रदेश में जो भी तीर्थ स्थल हैं उसमें से एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका बटेश्वर धाम की भी रहती है। उसमें हमारे जो पूर्व स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री जी का वहाँ पे जन्मस्थली है। इसके साथ ही साथ भगवान नेमीनाथ जी का भी वहाँ पर धाम है। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगी, वहाँ पे हमारे जो ब्रज क्षेत्र के जो हमारे कृष्ण जी हैं उनका भी रिलेशन बटेश्वर से है। और बटेश्वर धाम के लिए इन चार वर्षों में मैंने देखा जो डेवलपमेंट हुआ, मैं आपको बताऊंगी, जब मैं फर्स्ट टाइम बटेश्वर मेले में इतनी इसी समय 2021 में ही गई थी, उस टाइम पे मैंने देखा तो सारे घाट टूटे थे, हर जगह गंदगी थी और तब इतना हाल बुरा था। तो मुझे लगता था ये इसका इतना अच्छा, इतनी प्रसिद्धि है इस बटेश्वर धाम की और इसका डेवलपमेंट कितना आवश्यक है। लेकिन धन्यवाद देती हूँ मैं अपने प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री जी को, जिनका पूरा फोकस बटेश्वर पर है, और हमारे पर्यटन मंत्री जो जयवीर सिंह जी हैं, प्लस जो हमारे महाराजा अदमन सिंह जी हैं, और उन लोगों का भी काफ़ी प्रयास रहता है महाराज जी का। और हम लोगों के प्रयास से, हमारे जनप्रतिनिधियों जी के प्रयास से आज बटेश्वर नाथ में जो भी हमारे घाट थे उनका प्रॉपर डेवलपमेंट हो चुका है, चारों तरफ सुंदरता है और उसको पर्यटन ने बहुत ही अच्छे तरह से उसको डेवलप किया है। करोड़ों की I think तीन चार सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट वहाँ पर हुआ है। सारे मंदिर हैं उनको डेवलप किया गया है। वहाँ पे अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम से एक बहुत बड़ा भव्य संकुल भी बनाया गया है। और सबसे बड़ी बात, हमने जिला पंचायत से भी हम लोगों ने अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर एक विश्राम गृह बनाया है, जहाँ पे लगभग साठ कमरे हैं, बड़ा भव्य विश्राम गृह बनाया है। जो भी हमारी महिलाएं इस समय मेले में जाएंगी, दर्शन करने जाएंगी क्षेत्र की, वो वहाँ स्टे भी कर सकती हैं। तो इस तरह से बहुत भव्य अब वहाँ का सर्वांगीण विकास हो चुका है और आगे भी जो कमी रहेगी वो भी पूरी होगी, मैं तो मानती हूँ।
विकास के कार्यों को लेकर के लगातार प्रदेश की सरकार की अगर मैं बात करूं, वो भी लगातार काम कर रही हैं। किस तरीके से उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाया जाए उस पर भी लगातार काम हो, हो रहा है और ऐसे में आप भी विकास कार्यों को लगातार आगे बढ़ा रही हैं। तो देहात की जो महिलाएं हैं उनको लेकर के क्या प्लानिंग है आपकी? क्योंकि वो अभी भी ऐसी महिलाएं हैं जिनका माइंडसेट ब्रॉड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, मैं समझती हूँ, बीइंग अ फीमेल।
या इस इसमें मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहती हूँ कि ग्रामीण क्षेत्र में जब भी मेरा विजिट रहता है, आज भी मेरी विजिट है, चार पांच ग्राम पंचायतों में मैं जाऊंगी, तो उसमें सबसे ज़्यादा मुझे लगता है ग्राम गांव में अभी भी कहीं ना कहीं शिक्षा का अभाव है। लोग घर से महिलाएं बाहर निकलना नहीं आती, निकलना नहीं चाहती हैं, मैं भी चाहती भी हैं तो नहीं निकल पाती हैं। तो इसके लिए मैं मेरा रहता है उनका जो प्राथमिक विद्यालय है ग्राम पंचायत में, तो वहाँ का दौरा भी करते हैं हम लोग। दौरा करने के बाद जो भी हमें कमियाँ दिखती हैं तो हम उन लोगों को बताते हैं, वहाँ इम्प्रूवमेंट कराते हैं। और गांव वालों को भी जिस तरह से हम लोगों के कार्यक्रम रहते हैं तो हम लोग मोटिवेट उनको करते हैं महिलाओं को कि आप लोग अपनी बेटी हैं, बेटे हैं, इनको शिक्षा दो। मेरा मेन उनसे यही एक स्लोगन भी रहता है, मेरा कहना रहता है कि आप लोगों को शिक्षा इसलिए देनी ज़रूरी है बेटी को, क्योंकि जब आप बेटे को शिक्षा देंगे तो एक परिवार शिक्षित होगा, लेकिन जब आप एक बेटी को शिक्षित करेंगे तो एक पीढ़ी शिक्षित होगी और एक अच्छे समाज, अच्छे परिवार और एक अच्छे राष्ट्र का निर्माण होगा। तो मैं इस तरह से उनको हमेशा समझाती हूँ। इसके अलावा हम लोगों का रहता है जिस तरह से स्वयं सहायता समूह का जो योजना है हमारी प्रधानमंत्री जी की, उसमें काफ़ी बहनें ज़्यादातर गांव में आजकल जुड़ चुकी हैं। तो स्वयं सहायता समूह से रिलेटेड जो भी उनकी समस्याएं होती हैं उनको मैं पर्सनली जाती हूँ, आइडेंटिफाई करती हूँ, प्लस उनको सॉल्व करने का पूरा प्रयास करती हूँ। और हमारा प्रयास ये भी रहता है कि जिस तरह से हमारा अभी बटेश्वर में भव्य मेला लग रहा है बटेश्वर नाथ जी का, तो उसमें भी हमारे पंद्रह ब्लॉक की जो भी महिलाएं हैं, जो भी स्वयं सहायता समूह हैं, जो बेस्ट नंबर वन नंबर दो पे बेस्ट समूह हैं, जिनकी जिनको अपना नंबर फर्स्ट और नंबर सेकंड की कैटेगरी मिली हुई है, उन लोगों को वहाँ पर हम प्लेटफॉर्म देंगे, दुकानें प्रोवाइड कराएंगे जिससे वो अपने प्रोडक्ट्स वगैरह वहाँ रख सकें और अच्छे उसमें सेल कर सकें। अपार्ट फ्रॉम दिस हम लोग उनको रेजिडेंस वगैरह जो है उसकी भी फैसिलिटी प्रोवाइड कराते हैं, सो that कि वो बहनें जो हैं गांव से बाहर निकल के आएँ, अपने प्रोडक्ट बेचें, उन्हें एक प्लेटफॉर्म मिलेगा और सुरक्षा की दृष्टि से कि रहने की जो भी प्रॉब्लम आती है उसकी उसको ध्यान में रखते हुए वो सारी चीज़ें हम लोग अरेंज कर रहे हैं। तो उसमें भी कहीं ना कहीं मुझे लगता है उनको एक आत्मविश्वास बढ़ेगा, आर्थिक रूप से भी मजबूती उनको मिलेगी। तो इस तरह के हम लोग कार्य करते हैं। और इसके अलावा हम हम लोगों का प्रयास रहता है कि जिस तरह से प्रधानमंत्री जी ने बहनों के लिए सामूहिक जो स, वो होते हैं शौचालय वगैरह बनवाए हैं, तो हम लोगों ने भी इस बार जिला पंचायत से लगभग चार पाँच सौ सार्वजनिक शौचालय बनाए हैं। जो कहीं समस्या है तो वो भी प्रॉब्लम ख़त्म हो रही है। तो इस तरह से हम लोग प्रयास करते रहते हैं टाइम टू टाइम, और आने वाले समय में और भी कहीं ना कहीं जो समस्याएं दिखेंगी उनका भी समाधान करने का प्रयास करेंगे।
आ, क्योंकि जब हम बदलाव की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं जैसे हम थोड़े समय पहले बबीता जी को भी सुन रहे थे, आ, उनका भी ये मानना है कि महिलाओं का एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल होता है। जिस तरीके से अभी हम हमारे रेजिडेंट एडिटर हैं अजीत जी, उन्होंने भी बताया कि उन्होंने भी हमेशा शिक्षा को लेकर के चाहे महिलाएं आगे बढ़ें, उन्होंने अपनी एक बेटी का ही एग्जाम्पल दिया कि उन्होंने फ्री कर दिया। तो आपको क्या लगता है राजनीति में अगर बदलाव के लेकर महिलाओं का सबसे अहम रोल है तो उनको क्यों पीछे किया जा रहा है? आप देखिए राजनीति में अभी भी महिलाओं की जो संख्या है वो कम है। क्या ऐसा लगता है कि अगर महिलाएं आ जाती हैं तो क्या वो बदलाव अच्छा नहीं कर पाएंगी? आप इसके पीछे की क्या एक वजह समझती हैं?
एक्चुअली मैं थोड़ा सा आपको बैक में लेके जाऊंगी। देखो, हम आदिकाल की बात करें तो आदिकाल में ऐसा नहीं है, जो महिलाएं थी, महिला पुरुष के साथ रहा करती थी। महिलाएं, महिला पुरुष की प्रेरणादायी जो होती थी वो महिलाएं होती थी। जो भी यज्ञ हुआ करते थे तो उसमें महिलाएं उनके साथ जब तक नहीं बैठती तब तक वो यज्ञ पूर्ण नहीं हुआ करता था। और शिक्षा सबसे जो उच्च शिक्षा थी वो प्राप्त करने का अधिकार महिलाओं को था। और आपने सुना भी होगा, आदिकाल की बात करें तो हम से राधा कृष्ण, शंकर जी, पार्वती तो एक दूसरे के पूरक थे। और मुझे लगता है जब तक महिलाओं का सपोर्ट नहीं होगा या पुरुषों का सपोर्ट सपोर्ट नहीं होगा तब तक हम परिवार का विकास या समाज का कल्याण कर पाएंगे, पॉसिबल नहीं है। लेकिन मध्यकाल में जब हमारी विदेश विदेशी आक्रांताएं हमारे भारत में आई, उनका शासन हुआ, तो महिलाओं को उनसे उनको अपने रक्त की रक्षा के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए, अपने बचाव के लिए उनको पीछे, वो अपने आप पीछे हो गई। उनको पर्दा में रहना पड़ा, उन्हें शिक्षा का अधिकार खो दिया, उन्होंने अपना सारे अधिकार खो दिए उस टाइम। ऐसा नहीं है, लेकिन प्राचीन काल से ही महिलाएं जो हैं वो माँ कहीं ना कहीं शक्ति के रूप में, माँ दुर्गा और विद्या के रूप में माँ सरस्वती, और इस तरह से उनको एक उपाधि मिली हुई है। और हमेशा जो नारी है वो एक ममतामयी और प्रेरणादायी रही है। लेकिन अब ये आप देखिए दस साल पहले की बात करें तब भी उनको वो हक नहीं मिला था महिलाओं को जो मिलना चाहिए था। लेकिन अब मैं तो कहूँगी कि हम लोग बहुत सौभाग्यशाली हैं कि हमारे देश में प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी बने, उनके कारण आज काफ़ी इम्प्रूवमेंट आया है। आपने भी देखा है आज महिलाएँ घर से बाहर निकल रही हैं। मैं आपको बताऊँ, आज से दस साल पहले महिलाएँ घर से बाहर निकलने में डरा करती थीं, तो आज घर के बाहर निकल रही हैं। स्वयं सहायता समूह की के माध्यम से भी हर ग्राम पंचायत स्तर पर बहनें दस लोग बैठती हैं, प्लानिंग करती हैं, अपना बिजनेस छोटे-छोटे रोजगार शुरू करती हैं, चलाती हैं। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तो इम्प्रूवमेंट हुआ है। अब रह गया फोर्टी परसेंट इम्प्रूवमेंट। फोर्टी परसेंट जो इम्प्रूवमेंट रह गया उसके लिए शिक्षा बेहद ही महत्वपूर्ण एक सीढ़ी है। अगर ये बहनें शिक्षित होंगी, जो फोर्टी परसेंट बचे हैं ये शिक्षित होंगी, तो मुझे नहीं लगता जो अभी राजनीति में उनका इन्वॉल्वमेंट कम है वो भी पूरा हो जाएगा, क्योंकि अभी नारी शक्ति वंदन के माध्यम से थर्टी थ्री परसेंट आरक्षण महिलाओं को दिया गया है।
बिल्कुल।
और आगे आने वाले समय में वो थर्टी थ्री परसेंट इम्प्लीमेंट हो जाएगा, तो उनको राजनीति में भी सहभागिता मिलेगी। लेकिन इसके लिए भी उन्हें अपनी शिक्षा को मजबूत करना होगा, अपनी प्रतिभा को निखारना होगा, तो आने वाले समय में राजनीति के क्षेत्र में भी महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान होगा। और हमारे प्रधानमंत्री जी को जो सपना है कि दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र बनाना है, तो ये महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका उसमें होगी, जल्दी ही विकसित राष्ट्र बन जाएगा।
जाहिर है महिलाएं घर से निकल रही हैं, शायद यही एक वजह है कि आप और हम इस मंच पर भी बैठे हैं। आ, मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि जब आपके पास शिकायतें यानी कंप्लेंट्स आती हैं, वो कंप्लेंट्स में कितना बदलाव आ जाता है जब आप ग्राउंड ज़ीरो पर निकलती हैं, जब आप लोगों से मिलती हैं, बातचीत करती हैं, वहाँ का नज़रिया जानने की कोशिश करती हैं कि आखिर क्या कुछ वजह है?
Of course.
क्योंकि आ, महिला सुरक्षा एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसको लेकर के आ, सरकार को भी लगातार टारगेट किया जाता है ऑपोजिशन द्वारा, लेकिन हम सबको पता है कि सत्रह के बाद से एक अच्छे बदलाव हुए हैं, यानी एक पॉजिटिव चेंजेस हुए हैं।
Right. एक्चुअली हाँ, जिस तरह से आपका कहना है कि आप किस तरह से जो प्रॉब्लम्स हैं रिलेटेड टू ग्रामीण क्षेत्र की कैसे सॉल्व करते हो, इसमें एक्चुअली मेरा मुझे लगता है अगर हम ऑफिस में बैठते हैं, हम अधिकारियों से हमारा वन मंथ में हमारी मीटिंग होती है, कृषि विभाग सारे विभाग आते हैं, इसके बाद हमारा तीन महीने में हमारी जिला पंचायत की पूरे ज़िले की बहुत बड़ी बैठक होती है। उससे पहले मुझे बेनिफिट ये रहता है, जिस तरह से अभी मेरा क्षेत्र में वीकली दौरा रहता ही है, और इसके बाद मेरा कैंप ऑफिस है, उसमें भी मैं मंडे ट्यूसडे वेनसडे में बैठती हूँ, जिससे काफ़ी लोग वहाँ पे आते हैं, महिलाएं भी आते हैं, पुरुष भी आते हैं, तो उनकी सारी समस्याएं मुझे नोट रहती हैं, मुझे पता रहता है कि इस विधानसभा में क्या ज़्यादा समस्याएं आ रही हैं।
उसके बाद फिर मेरा क्षेत्र में भी दौरा रहता है, तो वहाँ पे भी एक्चुअल जो सिचुएशन है वो पता चल जाती है कि एक्चुअल में चल क्या रहा है। जिस तरह से कागज़ों में कभी-कभी हम लोग जब मीटिंग में बैठते हैं तो होता है कि हमारा ये योजना है, इसके अंतर्गत 90% वर्क पूरा हो गया है, ये हमारी पेंशन योजना है, इसमें इतने लोगों को पेंशन दे दी गई है, आवास योजना है, इसमें इतने लोग पात्र थे, इनके इतने को आवास दे दी है, किसान सम्मान निधि है तो 300 लोगों पात्र थे, उसमें 300 लोगों को किसान सम्मान निधि मिल गई है, उनका इस तरह रहता है। तो तभी मुझे आइडिया रहता है, तभी मैं उन लोगों को वहीं पर रोकती हूँ, उनको बोलती हूँ कि आप जो ये बात बोल रहे हो, उस दिन मैं आपके ऑफिस में बैठी थी तभी दो महिलाएँ आई थी, वो आपको विधवा पेंशन के लिए बार-बार बोल रही थी, उस समय आप कहाँ थे और आपने उनकी समस्या का समाधान 4 महीने से नहीं हुआ है और आप ये दिखा रहे हो कि जितने भी आवेदन आए आपने क्लियर किया है, तो ये क्या है, ये वेरिएशन क्यों आ रहा है? तो इस तरह से उनको आइडेंटिफाई करके उनको वहीं पे रोकना, इस तरह से। इसके बाद भी हम लोगों ने प्लानिंग की, न्याय पंचायत स्तर पर हम लोग कैंप लगाते हैं, जिसमें क्या हो, कुछ महिलाएँ हैं जो ज़िले पर या बाहर नहीं जा पाती हैं, तो हम न्याय पंचायत स्तर, स्तर पर जो भी महिलाएँ आती हैं, जो भी पुरुष आते हैं, तो उनकी समस्या वहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। कहीं लैक हो रहा है या कोई उनका पेपर में मिस्टेक आ रही है तो उनको फिर पूरा प्रोसेस बताते हैं कि आप कहाँ जाओगे, किसके माध्यम से सही कराना है, और अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी देते हैं कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है then you can talk to me on this number. तो इस तरह से हम लोग समाधान करते हैं। और हमारे ग्राम पंचायत के जो हमारा मॉडल जो है, ग्राम पंचायत स्तर पर हमारे प्रधान और क्षेत्र पंचायत स्तर पर हमारे ब्लॉक प्रमुख और हम सब मिलकर कोऑर्डिनेट करके समस्याओं का समाधान कर लेते हैं। इस तरह से हमारा रहता है समस्याओं का समाधान करने का प्रोसेस।
और सारी समस्याओं का समाधान करते हुए घर को और फील्ड को भी पूरा मैनेज हो जाता है।
एक्चुअली मैं आपको बताना चाहूँगी, इसमें कहीं ना कहीं मैनेजमेंट का जो मेरा एजुकेशन है वो बहुत हेल्पफुल साबित होती है। इसमें actually I am in habit to कि मुझे कुछ काम करना होता तो मैं एक डायरी नोट करती हूँ, सारा मेरा शेड्यूल अपने हाथ से ही नोट रहता है कि मुझे क्या क्या कब कब क्या काम करना है। जहाँ तक बच्चे का होमवर्क भी कराना है तो मुझे रहता है कि नौ बजे से दस बजे तक इसको होमवर्क कराना है, तो वो सारा शेड्यूल रहता है, उसके अकॉर्डिंग कार्य हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है।
तो एक चेकलिस्ट है और जो जो हो गया उस पर टिक टिक टिक, बहुत अच्छा।
जी, उस पर टिक टिक हो जाता है।
तो देखिए जिस तरीके से आ, Manju Bhadauria जी को हम सुन रहे थे, कई ऐसे मुद्दे हैं जिस पर उन्होंने अपनी राय हमसे व्यक्त की। तो फिलहाल जो मंच है इंडिया न्यूज़ का वो लगातार बना रहेगा। बहुत शुक्रिया मंजू जी हमसे जुड़ने के लिए और अपना वक्त देने के लिए।
Thank you so मच.
शुक्रिया।
जोरदार तालियां मंजू जी के लिए, चूंकि बड़ी बेबाक अंदाज में उन्होंने हर सवाल का जवाब दिया और बताया। मंजू जी, आग्रह करूंगा आप मंच पर रुकें और Ajit ji, resident editor India news Uttar Pradesh के, मोमेंटो देकर मंजू जी का सम्मान करें। जोरदार तालियां मैं चाहूंगा, चूंकि मंजू जी ने बताया कि जिला पंचायत अध्यक्ष के पद पर रहते हुए वो किस तरह अपने क्षेत्र में काम कर रही हैं और क्या उनका रोड मैप आगे को लेकर है। जोरदार तालियां मंजू जी के लिए, उनके सम्मान के लिए। चलिए।